नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Cypon H plus drop के बारे में। जैसे कि दोस्तों ये एक पेडियाट्रिक ड्रॉप है, बच्चों में इसके उपयोग किए जाते हैं। आइए जानते हैं कौन कौन सा कंडीशनों में आप अपने बच्चों को इस Cypon H Plus Drop को दे सकते हैं, क्या इसके डोजेज है, कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। 15 एम एल की बॉटल पैकिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसका एम आर पी चौंसठ रुपये पचास पैसे है। और दोस्तों जेनो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा इस Cypon H Plus Drop को मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके यूजेस के बारे में बात करूँ दोस्तों, यदि आपके बच्चों के वजन दिन ब दिन कम हो रहा है, आपके बच्चों के खाने में एकदम रुचि नहीं है, इन कंडीशनों में आप इस Cypon H Plus Drop को आपके बच्चों को दे सकते हैं। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें तो दोस्तों, बच्चों के वजन और एज के ऊपर इसके डोसेज निर्धारित करते हैं। फिर भी 8 महीना से लेकर 1 साल के बच्चों को 0.5 एम एल दिन में 2 बार दे सकते हैं। यदि आपके बच्चों के उम्र 1 साल से लेकर 3 साल तक है, 1 एम एल से 2 एम एल दिन में 2 बार खाना खाने के बाद दे सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आप अपने बच्चों को इस Cypon H Plus Drop को देते हैं, क्या-क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इसके तो ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन किसी-किसी बच्चों में साइड इफेक्ट देखने को मिल जाती है, जैसे पेट में गैस होना। यदि इस Cypon H Plus Drop को देने के बाद आपके बच्चों के पेट में गैस की समस्या देखने को मिलती है, इस Cypon H Plus Drop को आप देना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीकी किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों प्रिकॉशन के बारे में। कौन-कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपके बच्चों को इस Cypon H Plus Drop को देना है। लेते समय इसका एक्सपायरी चेक कर ले। और ये दोस्तों प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, इस साइफोन एच ड्रॉप को देने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर करें। उम्मीद करता हूँ आपको Cypon H Plus Drop के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.